दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार अनरिलीज्ड मूवी sanam के बारे में। दोस्तों इस मूवी में हमें dilip Kumar, mithun Chakraborty, raakhee gulzaar, reena roy और ranjeeta कौर, इसके अलावा इसके डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे रामानंद सागर। और बात करें इस मूवी से जुड़े कुछ यूनिक पॉइंट के। दोस्तों इस मूवी में हमें बहुत ही जबरदस्त सीन दिखने वाले थे, जहां बॉलीवुड के most popular actor Dilip Kumar और सुपरस्टार mithun Chakraborty पहली बार एक साथ किसी मूवी में नजर आने वाले थे। और इस मूवी को रामानंद सागर ने साल उन्नीस सौ इक्यासी में अनाउंस किया था और साल उन्नीस सौ बयासी में इस मूवी को रिलीज किया जाना था, लेकिन फिर कुछ फाइनल्स इश्यू की वजह से ये मूवी कभी नहीं बन पाई थी, क्योंकि उन दिनों रामानंद सागर बगावत मूवी की शूटिंग भी कर रहे थे और यह मूवी पिछले चार पांच सालों से बन रही थी और इसका बजट भी बहुत ज्यादा बढ़ गया था। और यह मूवी जब रिलीज हुई तो बॉक्स ऑफिस पर इतना कमाल भी नहीं कर पाई थी और इसी वजह से रामानंद सागर ने sanam movie ना बनाने का फैसला कर लिया था और इसी वजह से यह मूवी हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गई। मेरे हिसाब से अगर ये मूवी बनकर रिलीज हो जाती तो ऑडियंस को काफी पसंद आती। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो Please Like और शेयर जरूर करें।